वेलकम बैक टो निशाद रेंबो नमस्कार गाइज कैसे हैं आप लोग गाइज आज आपके साथ मैं अपना शीन हॉल शेयर करना चाहती हूं मैंने शीन से कुछ प्रोडक्ट्स मंगाये थे जो मुझे अच्छे लगे तो मुझे लगा कि मुझे आपसे भी शेयर करना तो आएए शुरू करते हैं मैं इसके साथ मैं आपको लोग भूग भी दिखाऊंगी बाद में और आप देख सकते हैं और इसको ट्राइ कर सकते हैं और अगर आपको पसंद आए तो जरूर मंगाये शीन के फैब्रिक बहुत अच्छा होता है बहुत ही बढ़ियां फैब्र पहला प्रोड़क्ट है मंगाया तो मैंने कुछ टाइम पहले था बटी आया है होली के एक दो दिन पहले तो ड्यूटू बुजी शदूल या मैं दिखा नहीं पाई आपको इसका होल तो आज मैं आपको दिखा रही हूं आप देखिए और बताएगा कैसी लगी आपको मेर लगा हुआ है और यह फुल है ब्लैक कलर में है और यह हाई एंड लो में है यह देखिए और यह इस तरह से आएगा कुछ नीचे इसका लोग तो यह आप इंडियन और वेस्टर्न दोनों ड्रेसेस पर क्यारी कर सकते हैं तो अभी मैं थोड़ी दिर में इसका आपको लोग बहन सकते हैं हल्की ठंड में भी पहन सकते हैं और गर्मियों में भी पहन सकते हैं अप स्कर्ट के ऊपर और टीशिर्स के ऊपर जीनG two ऑपर भी केरी कर सकते हैं यह भी कुछensch टाइंव से आप देखिए इसमनेも बडन नहीं है जानते हां उपन ही होता है और यह देखिया शर्ट के उसमें आजाएगा हाइप में और फ्रंट पे ये ऐसे थोड़ा लॉंग आपर के घेर लेकर के तो बहुत ही प्यारा इसका लुक आता है और फुल स्लीफ हैं गाई तो आप इसको यूज कर सकते हैं बहुत ज़्यादा कर्मियों में भी क्योंकि तब यह रहता है ना स्किम पे सन बर्ण ना हो जाए बहुत ज़्यादा आपको हीट ना क्योंकि गर्मियों में भी तो आपको सारा हाथ प्यार पोशन सारा चेहरा वगिरा कोशिश करते हैं लोग की ढखके ही चले क्योंकि गर्मी भी तो अच्छी खाजी पढ़ती अपने तो यह अच्छा लग मेरा तीसरा प्रोडक्त यह देखिए अब यह यह भी फुल स्लेव में है और इसमें साइड में दोनों साइड में पॉकेट्स भी है यह देखिए और यह कुछ इस साइज में है जिसमें की नॉर्मली हम लोग कुर्किया पहलते हैं तो शीन ऐसा ब्रैंड है जो कि मुस्ति वेस्टर्न ड्रसेजी बनाते हैं यह इंडियन आउटफिट्स नहीं बनाते तो यह आप पर डिपन करता है कि आप उसको कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं और किस तरीके से यूज कर सकते हैं तो मैं तो इसको पहनूंगी प्लाजो के साथ क्योंकि य या कैप्री जाएगी या जीन्स जाएगी तो वह मैं आपको क्यारी करके दिखाऊंगी कि मैं इसको कैसे प्यारप कर रही हूं इसका देखिए गोल गला है और यह बहुत ही अच्छा लगता है यह मेरा तीस्तर चौथा प्रोड़क्ट है जो मैंने शीन से मंगाया था आप देखिए यह डैनिम की कुर्ती है कुर्ती क्या है वह है तो पुरी कंप्री ड्रेस है लेकिन हम इंडियन्स इसको कैसे कनवर्ट करते हैं अपने हिसाब से क्यूंकि मैं वेस्टर में बहुत ज़्यादा कमफर्टेबल नहीं हूं पहनती हूं कैरी करती हूं बट मज़ा नहीं आता मुझे तो देखिए यह यह देखिए कि इसका पुरा डिजाइन है और इसमें यह डोरी भी लगी है व्योंकि बहुत ही अच्छा लुप देती है इसको यह देखिए वाइट और यह आप इसको व यहां नीचे देखिए लेस भी लगी हुई है और यह बहुत अच्छा लग रहा है तो यह भी मुझे बहुत अच्छा लगा इसलिए मैंने इसको मगाया था और इसको मैं वाइट प्लाजो या फिर वाइट जीन्स के साथ या कैप्री के साथ प्यारप करूंगी लास ड्रे यह लांग ड्रेस है अच्छली आप देखिए प्योर कॉटन है और इतना बड़ी है इतना सॉफ्ट फैब्रिक है गाईस आप देख सकते हैं यह कॉलर है इसका और इसमें यह बटन लगे हैं है और यह फूल साइज में है एक्चली यह थोड़ा सा थोड़ा सा बड़ा था मिरे साइज से तो मैं ने इसको नीचे से कट को तिया है और यह बटन्स वाला पोश्चन गाईस ओपन था तो यह मैंने उपर का फॉर्स बटन छोड़के और नीचे तक पूरा टक कर दिया है और यहां पर देखे लास्ट में यह स्लिट छोड़ दिया है इतना बढ़िया इसका लुक आता है प्रिंट भी देख रहे हैं बिल्कुल समर्स का प्रिंट है पिंक एन वाइट का कॉंबिनेशन और इसमें गेर भी बहुत अच्छा है और बिल्कुल जैसा फ्रॉक का लुक आ लुक आता है इसमें पहनने पर और यह पीछे इसकी डोरी है बेल्ट है जो कि आप बांद सकते हैं आपको जितना टाइट एन लूस पहनना है तो यह भी मुझे बहुत पसंद है और इसको मैंने होली वाले दिन पहना था और बहुत अच्छा लग रहा था है मैं आपको उस थोड़ी सी पतली है जैसे हम लोग नहीं कमफोर्टेबल है तो आप इसके नीचे लेगिंग डाल सकते हैं पिंक या वाइट कलर में या फिर आपके पास प्लाजो हो एंकल लेंथ वाला तो वो भी आप वाइट या पिंक कलर में डाल सकते हैं तो यह अच्छा लगा मुझे बहुत ही कमफोर्टेबल है पहनने के बाद आपको बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होता कि कुछ हैवी सा है और कुछ बहुत मेहनत करने पड़ है कैरी करने के लिए तो गाइस मैं अभी यह सारे ट्रेस आपको पहन कर दिखाती हूं और आप इसका लोग बुक जरूर चेक कर बहुत है अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया है दोस्तों तो प्लीज इसको लाइक कर दीजिए अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स दीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ आप मेरी वीडियो को शेयर कर सकते हैं और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज डू सब्सक्राइब माई चैनल निशाज रेंबो और वहां पर एक बैल आइकन मिलेगा जो आप हेट करेंगे तो मेरी आने वारी नेक्स वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आजाएगी तो आप लोग स्वस्त रहें मस्त रहें और व्यस्त रहें धन्यवाद नमस्कार दोस्तों